और दिली में आम आद्मी पार्टी और कॉंग्रस के बीच गटबंदन की सभी संभावनाय खत्म हो गई है ये एक तरीके से आम आद्मी पार्टी सेयों जग अर्विन के जवाल के लिए बड़ा जटका है जो पिछली बार सारजरे को रूप से कॉंग्रस से गटबंदन की इच्छ जताते रहे हैं जबकि दिली कॉंग्रस के अध्याक्ष शीला दिक्षित गटबंदन के पक्ष में नहीं थी आखिरकार कॉंगर्स के राष्टी अध्याक्षिर राहूल गांधी ने गटबंदन से दूर रहने का फैसला किया है पार्टी ने ताउन से बादचीत के बाद राहूल गांधी ने तै किया कि दिली में कॉंगर्स अकेले ही चिनाव लड़ेगी पार्टी के इस फैसले की जानकारी देने के लिए केसी वेड़ो कुपाल और पीसी चाको शीला दिक्षित के घर पहुंचे वहीं सुत्रों के अवाले से बड़ी खबर ये भी है कि देर रात कॉंग्रस की स्क्रीनिंग कमिटी की दिली के उमिद्वारों के लिए बैचक भी हुई थी तो पार्टी ने ताउंस से बातचीत के बाद राहूल कांथी ने फैसला लिया है कि घर पंदन नहीं होगा बेड रात कॉंग्रस की स्क्रीनिंग कमिटी की बैठक होई थी सुत्रों के हवाले से ये खबर है आम आदमिपार्टी कॉंग्रस के गठबंदन को लेकर जल्द ही आपचारे कैलान भी हो जाएगा